एकाई दो, कच्च की सैर, यात्रा वृत्त विशाल भारत ने अनेक दर्शन ये प्रांथ है, सबका अपना महत्व एवं सौंदर्य है, गुजरात उन्में से एक अनुठा राज्य है, गुजरात का एक विशिष्ट जिला है, कच्च, जो गुजरात का अत्यंत रमणिय प्रदेश है, यात्रियों के लिए कच्च आकर्शन का केंद्रु है, इसका पौरानिक महत्व भी कम नहीं, अनेक दर्शन ये स्थानों के वैविध्य के कारण इसे म्यूजियम यानिकी संग रहाले कह सकते हैं, कच्च में प्रवेश करते ही हमें रेगिस्तान के दो भाग देखने को मिलते हैं, एक छोटा रेगिस्तान और दूसरा बड़ा रेगिस्तान, इन दोनों में रेगिस्तान जैसा कोई लक्षन नहीं दिखाई देता, रेत कहीं नजर नहीं आती, अतह या अनुठा वेगिस्तान है। हमें प्राचीनता में आधुनिक्ता के दर्शन होते हैं। आधिपुर में घांधि स्मृती तथा पासी कंडला बंदरगा का बड़ा महत्व है। कंडला का विकास यहां के प्रजा के लिए महत्व पूर्ण है। कंडला से दक्षिन की ओर भद्रेश्वर अति प्राचीन जैन यात्रा धाम है। संग मरमर से बना 2500 वर्ष पुराना जिनालय भूकम्प में खंडित हुआ। उसके पुनह निर्मान का कार्य जो रो से चल रहा है इसे आधोनिक्ता का स्परश मिला है। मुंद्रा शहर तहसील मुख्यालय भी है। यहां अनेक उद्योगों के कारण विकास की दिशा खुली है। समुद्र के किनारे बंदरगाह विक्सित हुआ है। यहां कुछ प्राचीन इमारते हैं। समुद्र के किनारे तटिय यात्रा करते हुए हम मांडवी पहुँचे। मांडवी अतिसुंदर बंदरगाह है। बड़ा प्राचीन नगर है। यह शहर राजा के महल पवन्चक्कियों तथा समुद्र तट की कारण अधिक दर्शनिय बना है। यहां VRTI ग्रामे संस्ता है। बहत्तर जीनाले है। पास ही बिदड़ा गाउं में अंतराश्रिय अस्पताल है। मांडवी से आगे चलते डुमरा, कोठीरा, सुघरी और जखो, महत्वपूर्ण गाउं है। जैनों का प्राधान्य यहां नजर आता है। नलिया शहर तहसील का केंद्र है। यहां वायू सेना का मुख्य अड़ा है। नलिया से एक घंटे की यात्रा करने के बाद नारायन सरुवर, अती प्राचीन, पौरानिक, धार्मिक स्तान आता है। इस्तान को रामायन काल का माना जाता है। वहां कोटेश्वर नामक दर्शन यह मंदिर है, जहां से रावन गुजरा था, यहां बुरे बारत का प्राचीन स्तान माना जाता है। सूर्यो दय और सूर्यास्त दर्शन यहां का बड़ा आकर्शन है। नारायन सरोवर से आगे की यात्रा में लखपत आता है। जो अती प्राचीन स्थल है। गुरु नानक की चरण रच से पावन इस भूमी पर गुरु द्वारा है। एक समय का सम्रिद्ध शहर आज जिर्ण आवस्था में होते हुए भी दर्शनी है। यहां एक किला है उसके बगल में पानंध्रो खनीच संपत्ती के लिए प्रसिद्ध है। साथ ही विद्युत निर्मान का यह केंद्र है। लखपत से मध्य कच्च की और बढ़ने पर हाजी पीर मुसल्मानों के लिए दर्शनार्थ आते हैं। आगे नक्तराना प्राकृतिक नजारों का केंद्र बना है। रास्ते में चक्ष, पुरेश्वर मंदिर, वांधाय जैसे मनोहरी प्राचीन स्थान है। अब कच्च का मुक्य केंद्र भुज आते ही उसके वैभव का परिचय होता है। आयना महल, टावर, स्वामिनारायन मंदिर, हिल गार्डन, हमिरसर तालाब, भुजिया पहाड, लोक संग्रहालय, विश्व विद्यालय, आधी के दर्शन करके हम आनंद ले सकते हैं। सन 2001 के भुचाल ने इसे खंडित किया, तो लोगों ने उसे नए स्वरूप में पुनह नर्मान कर के और सुन्दर शहर बना दिया है। भुजि से उत्तर दिशा की ओर, खावडा में एक काला डुंगर है। पहाड पर चड़कर रेगिस्तान की जहांकी करना एक अनुठा अनुभव है। सरकार एवं स्थानिय जंता द्वारा रनुत्सव का आयूजन होता है। देश भर से लोग यहां आते है। सफेद रेगिस्तान को देखना एक आनंद दाई घटना है। भुज से अंजार भी जाया जाता है। आगे बढ़ते हुए स्रिजन संस्ता में यहां की प्रजा की हस्त कला का परिचय होता है। जैसल तोरल की स्मृति में मंदर बना है जो एतिहासिक स् यहां से आदिपुर कथा घांधी धाम जा सकते हैं। सुरजबारी नामकस्तान से हमारी कच्छ यात्रा पुर्ण होती है जो अविस्मरणिय स्मृतियां छोड़ जाती है। कहा जाता है कच्छ नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा। कच्छ गुजरात का गौरव है। और दुनिया भर के लोगों के लिए किसी भी मौसम में दर्शनी है एवं आकर्शन का केंद्र है। अनुवादक महेश भाई उपाध्याए। किसी भी मौसम में देखा जिए लिए लिए इवपाध्याए। झाल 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 मत्रो झाल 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 तल स्वा झाल मत्ह गाल झाल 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 पर दिशा की ओर आगे बढ़ते हैं, तो खावडा में काला डुंगर है। पहाड पर चड़कर रेगिस्तान की जहांखी करना एक अनूठा अनुभव है। जैसल तोरल की स्मृती में मंदिर बना है, जो एतिहा सिक्स्तान है। यहां से आदिपुर तथा गांधीदान जा सकते हैं। सूरजबारी नामक्स्तान से हमारी कच्छ यात्रा पुर्ण होती है, जो अविस्मरणिय स्मृतियां छोड़ जाती है। कहा जाता है, कच नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा। कच गुजरात का गौरव है। और दुनिया भर के लोगों के लिए किसी भी मौसम में दर्शनिय एवं आकर्शन का केंद्र है।